मूँ के चाले हम सभी को कभी न कभी हुए ही है। जहां कुछ लोगों के मूँ के चाले एक दो अफ़ते में ठीक हो जाते हैं, वही कुछ लोगों को इनकी विज़े से काफी परशानियां भी होती हैं। और अधिक मिर्च मसाला खाना खाने से होते हैं लेकिन फिर भी यह कई अन्य कारणों से हो सकते हैं कभी कभी यह अलसर इतने दर्दनाग होते हैं कि आपके लिए खाना खाना पानी पीना ब्रश करना और यहां तक थूपना तक भी मुश्किल हो जाता है यूँ तो इसके लिए कई दवाई और क्रीम भी उपलप्त है और कुछ लोग घरेलुन उसको से भी मुँ के चालों का इलाज करते हैं लेकिन उप्चार अपनाने के साथ ही आपको यह भी पता होना चाहिए कि मुँ में छाले होने पर आपको क्या खाना चाहिए और क्या नहीं तो आये जानते हैं इस situation में आपके लिए क्या खाना सही होगा और क्या नहीं मुह के अंदर किसी तेज या धारादार चीज के जाने से, पेट साफ ना होनी की वज़े से, बहुत अधिक तीखा या सूखा खाने के कारण, दातों की सडन, हर्मनोल चेंजिस, जीवन में तनाव और चिंता डिहाइडरेशन, अधिक स्मोकिंग और अलकाहॉल का सेवन, मुह बताते हैं कि मुह में छाले होने पर हमेशा करम पानी से कुला करना चाहिए, इससे खाना खाने के बाद मुह में छिपे बैक्टीरिया भी निकल जाते हैं, जिससे छाले जल्दी ठीक हो जाते हैं, मुह के छाले से परिशान व्यक्ति के लिए कुछ भी खाना काफी मुश्क नहीं है क्योंकि आप इस दोरान इन फूड आइटम को खा सकते हैं मूँ के चालो में मिलकशेक पीना एक बैटर ऑप्शन हो सकता है क्योंकि इससे शेरीर में ठंडक जाती है और मूँ के चालो से परिशान व्यक्ति को दर्द सराथ भी मिलती है केला खाना जैसे कि आपको में दही या पनीर जैसी चीजें भी खा सकते हैं मूँ के चालो में फ्रूट्स खाना भी बैटर ऑप्शन प्रूफ हो सकता है इस दोरां तर बूच खाना सबसे फायदेबंद उपाय साबित हो सकता है क्योंकि यह मानफ शेरीर में पानी की कमी को पूरा करता है तो झालो में